जी स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में, अ, कोड ऑफ एथिक्स का हमारा लास्ट लेक्चर है और इस लेक्चर में हम सेक्शन 600 कवर करने जा रहे हैं। अ, सेक्शन, अ, जो 600 है इसके टोटल 11 सब सेक्शन है। 600 से 601, 602, 603 फिर 610 तक, 610 तक इसके 11, अ, सेक्शंस हैं। अ, ये से-, अ, सेक्शन 600 बेसिकली हमें बताता है कि क्या हम अपने ऑडिट क्लाइंट्स को ऑडिट के अलावा, ऑडिट और रिव्यू के अलावा क्या कोई दूसरी नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। बेसिक क्वेश्चन ये है। तो ये जो, अ, other than audit and review जितनी भी नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज होती हैं उनको इन सेक्शन में क्लासिफाई किया गया है। अ, टोटल 10 तरह की सर्विसेज को डिस्कस किया गया है नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज को, अ, सेक्शन 600 में, अ, 601 से लेके 610 तक। जो हमारा सेक्शन 600 है ये बेसिकली जनरल डिस्कशन है, अ, इसको हम अभी स्टार्ट में डिस्कस नहीं कर रहे, उसकी रीजन मैं आपको एंड में बताऊंगा। अ, सेक्शन 600 को हम एंड में डिस्कस करेंगे, अ, जब सारी नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज हम कवर कर चुके होंगे। उसके बाद इनमें बेसिकली, अ, प्रोविजंस को डिस्कस करते हुए ये बताया गया है कि किसी भी नॉन इंश्योरेंस सर्विस में नॉर्मली उसकी एग्जांपल्स क्या हैं, पहले एग्जांपल डिस्कस की गई हैं, फिर उसके बाद बताया गया है कि, अ, ये सर्विस अगर हम अपने ऑडिट क्लाइंट को प्रोवाइड करते हैं तो उसमें थ्रेट, अ, कौन-कौन सा राइज हो सकता है और हम कैसे कौन-कौन से सेफगार्ड्स या एक्शंस को अडॉप्ट करके उस थ्रेट को खत्म कर सकते हैं। अ, कुछ सर्विसेज के केस में क्लियरली क्या लिख दिया गया है कि लिस्टेड कंपनीज को यानी पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटीज को ये सर्विसेज प्रोवाइड नहीं की जा सकती। अ, कुछ सर्विस प्रोवाइड की भी जा सकती है। तो कुछ जगहों पे आपको वो क्लियरली मना कर देगा कि आपने अपने ऑडिट क्लाइंट को ये सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करनी, और जहां पे कोई नॉन इंश्योरेंस सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं वहां पे फिर आगे वो बताता है कि आपने, अ, किन सेफगार्ड्स को अडॉप्ट करना है, कौन से एक्शंस लेने हैं ताकि जो भी थ्रेट्स हैं उनको मिनिमाइज किया जा सके। तो स्टार्ट करते हैं हम। अ, सबसे पहले पहली सर्विस है हमारे नॉन इंश्योरेंस सर्विस जो अपने ऑडिट क्लाइंट को हम प्रोवाइड कर सकते हैं, वो है accounting and book keeping services. Accounting and book keeping services को बेसिकली, अ, वो जब डिस्कस करता है इसका मतलब क्या है। अच्छा, किसी भी सर्विस को, अ, मैं पहले आपको एक्सप्लेन करूंगा, अ, उसको जबानी कलाम में, अ, इंटरेक्टिव वे में, और उसके बाद फिर आपको कोड ऑफ एथिक्स के ऊपर लेके चलूंगा और आपको बताऊंगा कि जो कंसेप्ट्स मैंने आपको बताए हैं वो कोड ऑफ एथिक्स के किस किस पैराग्राफ में डिस्कस हुए हैं। उसकी रीजन यह है कि, अ, जो लॉजिकल अरेंजमेंट होनी चाहिए किसी भी कंसेप्ट को समझने के लिए, अ, स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, कोड ऑफ एथिक्स में उस तरतीब से कंसेप्ट डिस्कस नहीं हुए, आगे पीछे हैं। तो मैं पहले आपके साथ उन कंसेप्ट्स को, अ, डिस्कस करूंगा, अ, कोड ऑफ एथिक्स में जाए बगैर, और फिर उसके बाद कोड ऑफ एथिक्स पे ले जाके आपको हाईलाइट करवाऊंगा कि कौन सा कंसेप्ट जो मैंने डिस्कस किया वो किस पैराग्राफ में अवेलेबल है।
तो सबसे पहले accounting and book keeping services, इसका मतलब क्या है? Accounting and book keeping services का मतलब ये है कि क्लाइंट हमसे अपना अकाउंट्स डिपार्टमेंट का काम भी करवा रहा है। जैसे accounting and book keeping services में क्या-क्या सर्विसेज होती हैं, क्लाइंट हमसे कह सकता है कि आप जनरल एंट्री पास करें, जनरल एंट्री से जनरल एंट्री को लेजर में पोस्ट करें, लेजर से ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर करें, ट्रायल बैलेंस से इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट, ये सारी accounting and book keeping services कहलाती हैं। अ, यानी रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शन से लेके प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तक। तो अगर कोई भी एक, अ, ऑडिटर अपने क्लाइंट को accounting and book keeping services provide करता है तो डेफिनेटली इससे, अ, सेल्फ रिव्यू थ्रेट अराइज होगा, क्योंकि बाद में उसने इन्हीं, अ, बुक्स ऑफ अकाउंट से प्रिपेयर की गई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को खुद भी चेक करना है कि वो ठीक है कि नहीं, तो वो एक तरह से अपना प्रिपेयर किया हुआ काम खुद चेक कर रहा होगा, अ, इसलिए सेल्फ रिव्यू थ्रेट अराइज होता है। Code of ethics accounting and book keeping services को तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले, अ, तो वो कहते हैं कि जी अगर, अ, सबसे पहले जनरल डिस्कशन चलेगी जिसमें वो कहेंगे कि, अ, अ, जो ऑडिटर और क्लाइंट के दरमियान, दरमियान में कुछ रू-, रूटीन की, अ, बातचीत चलती रहती है, अ, जो, अ, डायलॉग्स होते हैं दोनों पार्टीज के दरमियान में चलते रहते हैं। अ, जैसे ऑडिट के दौरान में नॉर्मल होता है कि ऑडिटर क्लाइंट को डिफरेंट एडजस्टमेंट्स प्रपोज करता है, क्लाइंट ऑडिटर से डिफरेंट क्वेश्चंस पूछता है कि सर ये फ्रेमवर्क में एक्सेप्टेबल है चीज या नहीं है, इस तरह की चीजें। तो ये रूटीन की डिस्कशन होती है। कहीं पे कोई रिकंसिलिएशन, अ, फंस जाए तो वो क्लाइंट ऑडिटर से पूछ सकता है कि सर यहाँ पे अब इसको हम कैसे आगे चल सकते हैं, तो एडवाइस ले सकता है। जुबानी कलामी एडवाइस लेने में, डायलॉग करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। याद रखिएगा इसमें सिर्फ ऑडिटर या ऑडिट का जो टीम मेंबर है वो क्लाइंट को वर्बल डिस्कशन करके बता रहा होता है, उसको एडवाइस दे रहा होता है। ये रूटीन नेचर की होती है। कोड ऑफ एथिक्स कहता है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, अगर क्लाइंट हमसे अपना बुक कीपिंग या अकाउंट्स वगैरह का काम करवाए, ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करवाए, पोस्ट करवाए, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करवाए, हमसे कुछ जजमेंटल डिसीजन करवाए, जैसे वो हमसे पूछे सर बताइए इस एसेट की लाइफ क्या होनी चाहिए, प्रोविजन फॉर बैड डेट का रेट क्या होना चाहिए, इस तरह के जजमेंटल मैनेजेरियल डिसीजन करवाए तो फिर थ्रेट राइज होगा। अब कोड ऑफ एथिक्स आगे डिस्कशन करता है तो सिचुएशंस को तीन तरह से क्लासिफाई करता है, लिस्टेड क्लाइंट, अनलिस्टेड क्लाइंट, ये दो बड़ी, फिर उसके बाद तीसरी भी मैं आपके साथ शेयर करता हूं। लिस्टेड क्लाइंट के बारे में वो तो दो हरफी बात करता है, यानी पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी, कि आप किसी भी किस्म की accounting and book keeping services listed client को प्रोवाइड नहीं कर सकते। जो अनलिस्टेड क्लाइंट है इसको accounting and book keeping services provide कर सकते हैं, लेकिन कौन सी वाली, रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर वाली, रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर। यहां पे एक लफ्ज बड़ा इंटरेस्टिंग है, मैकेनिकल नेचर।
मैकेनिकल नेचर का मतलब है ऐसे जैसे हमने मशीन की तरह, एक रोबोट की तरह क्लाइंट का काम करना है, जिसमें खुद सोचने, समझने, फैसला करने की सलाहियत नहीं होगी, उसको जो इंस्ट्रक्शंस दी जाए वो ऐसे ही काम करेगा। इस तरह का अगर काम हमें करवाया जाए हमसे रूटीन नेचर का, जैसे रूटीन में जो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होती है, हमसे कहा जाए कि वो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करो, वो है रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर, वो प्रोवाइड कर सकते हैं हम अपने अनलिस्टेड क्लाइंट को। रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर में और क्या एग्जांपल्स आएंगी, क्लाइंट खुद डाटा प्रिपेयर करे कि मेरे इतने एम्प्लॉय पे रोल में, मेरे इतने एम्प्लॉयज उनकी सैलरी ये है, और फिर हमसे कहे कि पे रोल की एंट्री पास कर दो, ये रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर की एग्जांपल है। क्लाइंट खुद से हमें जनरल एंट्रीज का डाटा प्रिपेयर करके दे कि सेल्स कितनी फॉर एग्जांपल आज के दिन में हुई है, और हमसे कहे तुम सेल्स की एंट्री पास कर दो। डेप्रिसिएशन में एस्टिमेट्स वगैरह खुद रिकॉर्ड करे, खुद प्रिपेयर करे एस्टिमेट्स डेप्रिसिएशन की अमाउंट, और हमें कहे कि आप ट्रांजैक्शन इसकी एंट्री पास कर दें। मैकेनिकल नेचर का काम है। ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना जर्नल में, जर्नल से लेजर में पोस्ट करना, लेजर से ट्रायल बैलेंस में पोस्ट करना, ट्रायल बैलेंस से income statement, balance sheet, financial statement prepare करना, ये सारा रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर का काम है। लेकिन इसमें जहन में रखिएगा जो भी ट्रांजैक्शंस हम रिकॉर्ड कर रहे होंगे ये transaction originate and approve client की तरफ से होंगी, यानी यूं समझ लीजिए सारा वाउचर क्लाइंट प्रिपेयर करके हमारे सामने रखेगा, हमने सिर्फ उस वाउचर को जर्नल लेजर ट्रायल में पोस्ट करके अपडेट कर देना। ये रूटीन नेचर का काम होगा। अगर हम पे क्लाइंट जिम्मेदारी डाल दे कि आप अमाउंट डिटरमिन करें प्रोविजन फॉर बैड डेट की क्या होगी, इंपेयरमेंट की, डेप्रिसिएशन की क्या होगी, और आप ही एंट्री भी पास कर लें, ये फिर मैनेजेरियल नेचर का काम हो जाएगा, इसकी हमें इजाजत नहीं है। तो रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर का काम हम अपने अनलिस्टेड क्लाइंट्स को प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन उसके कुछ सेफगार्ड्स हैं कि टीम सेपरेट होनी चाहिए, अप्रोप्रिएट रिव्यूअर होना चाहिए। अब ये सेफगार्ड चूंकि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं और आगे भी बार बार आएंगे, तो मैं इनको डिटेल में डिस्कस नहीं करूंगा कि सेपरेट टीम का मतलब क्या है। सेपरेट टीम का मतलब है कि जो एश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली टीम हो, यानी ऑडिट एंड रिव्यू करने वाली वो अलहदा हो, और नॉन एश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली टीम अलहदा हो। और अप्रोप्रिएट रिव्यूअर अपॉइंट करने का मतलब यह है कि जब एश्योरेंस टीम अपना काम कर ले, उसके बाद एक इंडिपेंडेंट पर्सन आए चेक करने के लिए कि क्या ऑडिट टीम ने अपना काम इंडिपेंडेंटली सही तरीके से किया कि नहीं किया। तो ये हमारी लिस्टेड और अनलिस्टेड का केस हो गया। तीसरा केस जो यहाँ पे डिस्कस हुआ है वो ये कि अगर कोई रिलेटेड एंटिटी है हमारे लिस्टेड क्लाइंट की, क्या उसको accounting and book keeping services provide की जा सकती हैं? कोई रिलेटेड एंटिटी या उसकी कोई डिवीजन है। यहां पे कोड ऑफ एथिक्स थोड़ी रिलैक्सेशन देता है, कहता है आप रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर की जो सर्विसेज हैं जो अनलिस्टेड को प्रोवाइड करने की इजाजत है विद सम सेफगार्ड, वो सर्विस आप अपने लिस्टेड क्लाइंट को तो प्रोवाइड नहीं कर सकते किसी भी सूरत में। हाँ, लिस्टेड क्लाइंट की जो रिलेटेड एंटिटीज हैं, जैसे उसकी सब्सिडरीज, उसकी एसोसिएटेड कंपनीज, उनको प्रोवाइड कर सकते हैं। शर्त यह है कि वो रिलेटेड एंटिटीज इमटीरियल हों with respect to financial statements of our audit client, यानी वो मटीरियल, उन रिलेटेड एंटिटी की मटीरियल अमाउंट हमारे ऑडिट क्लाइंट की फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ना आ रही हो, वरना इनडायरेक्टली हम रिलेटेड एंटिटीज को सर्विस प्रोवाइड कर रहे होंगे, book keeping, accounting, book keeping, वो अमाउंट्स उठ के आ, हो, आ, हमारे ऑडिट क्लाइंट की फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आ रही होगी, तो वही थ्रेट जो डायरेक्ट हम मना है लिस्टेड कंपनी को प्रोवाइड करना, वो इनडायरेक्टली लिस्टेड कंपनी को प्रोवाइड कर रहे होंगे। तो उस सूरत में स्टैंडर्ड ने इजाजत तो दिया रिलेटेड एंटिटीज को, लेकिन शर्त क्या है कि वो इमटीरियल होना चाहिए। यह accounting and book keeping service है। अब चलते हैं इसको कोड ऑफ एथिक्स में देखते हैं कि कोड ऑफ एथिक्स क्या कहता है। सबसे पहले हमें यह कह रहा है 601 accounting and book keeping services से रिलेट करता है। थ्रेट कौन सा राइज होगा? Self review threat. उसके बाद ये आगे रूटीन की डिस्कशन है, इसमें कोई अहम चीज नहीं है, आप अगर इसको रीड करना चाहें कर सकते हैं, वरना जरूरत नहीं है। फिर यहाँ पे वो बता रहा है कि जी ऑडिट के दौरान में कुछ डायलॉग्स, कुछ डिस्कशन फर्म और मैनेजमेंट के लोगों के दरमियान में रूटीन में होती रहती है, जैसे कोई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड या उसकी रिक्वायरमेंट को कैसे अप्लाई करना है, एडजस्टिंग एंट्रीज कैसे पास करनी है, कंट्रोल्स के ऊपर कमेंट्स हम अक्सर करते हैं क्लाइंट का, अगर कोई कंट्रोल वीक हो क्लाइंट को कम्युनिकेट करते हैं कि इसको इस तरीके से स्ट्रॉन्ग किया जा सकता है। इस तरह की जो डिस्कशन और डायलॉग होते हैं टीम के और क्लाइंट के दरमियान में, ये रूटीन नेचर के होते हैं, इनमें कोई थ्रेट अराइज नहीं होता। यहाँ पे आगे कह रहा है these activities are normal part and do not usually create threats. इसी तरह कुछ और टेक्निकल एडवाइस वगैरह अकाउंटिंग इश्यूज के ऊपर प्रोवाइड करना, जैसे अगर क्लाइंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क अपना चेंज कर रहा है, कि जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल से आईएफआरएस के ऊपर आ रहा है, तो उस पर हमसे डिस्कशन कर सकता है। ये रूटीन नेचर की डिस्कशन, एडवाइसेस, डायलॉग जो होते हैं, इनकी वजह से कोई थ्रेट क्रिएट नहीं होता। फिर इसके बाद हमें बता रहा है कि कौन कौन सी सर्विसेज हैं जो कि काउंट, जो कि रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर की हैं। रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर की पहले हमें एग्जांपल दे रहा है, क्यों? इसलिए कि आगे चल के बाद में हमें बताएगा कि रूटीन नेचर की और मैकेनिकल नेचर की सर्विसेज हमें अलाउड है अनलिस्टेड क्लाइंट को प्रोवाइड करना, और जो इनके अलावा सर्विसेज होंगी वो अलाउड नहीं है। इसमें वही एग्जांपल जो मैंने आपके साथ शेयर की, पेरोल कैलकुलेशन वाली, रिकरिंग ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना जो रूटीन बेसिस पे होती है, जैसे यूटिलिटी बिल वगैरह की ट्रांजैक्शन है, लेकिन शर्त यह है कि इसमें क्लाइंट उसके डॉक्यूमेंट्स या डाटा को प्रूव कर चुका हो और हमें अकाउंट क्लासिफिकेशन बता चुका हो कि हमने किस हेड में इसको डालना है। डेप्रिसिएशन की कैलकुलेशन करना, इसमें भी तब जबकि depreciation policy straight line reducing balance client बता चुका हो, एस्टिमेट्स हमें यूजफुल लाइफ कितनी होगी, रेजिडुअल वैल्यू कितनी होगी, ये क्लाइंट बता चुका है, यानी जजमेंटल डिसीजन क्लाइंट कर चुका है, तो बाद में रूटीन की कैलकुलेशन का काम है वो हम कर सक, कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन को लेजर में पोस्ट करना, ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर करना, फिर उस क्लाइंट के बनाए हुए ट्रायल बैलेंस से या प्रूव किए हुए ट्रायल बैलेंस से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करना, ये सारे रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर के काम है। इस पैराग्राफ में हमें वो एग्जांपल बता रहा है कि रूटीन एंड मैकेनिकल नेचर के काम क्या होते हैं। अब आगे चल के हमें प्रोविजन बताएगा।
कह रहे हैं आपके जो क्लाइंट्स तो पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी नहीं है, यानी लिस्टेड कंपनी नहीं है, उनको आप ये सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन शर्त क्या है कि कुछ एक्शन यानी सेफगार्ड देने हैं। क्या सेफगार्ड? डिफरेंट टीम मेंबर्स को यूज करना है और अप्रोप्रिएट रिव्यूअर अपॉइंट करना है। लेकिन जो क्लाइंट आपके लिस्टेड कंपनीज हैं उनको तो आप ये accounting and book keeping services provide कर ही नहीं सकते, किसी सूरत नहीं कर सकते। हाँ, इसकी छोटी सी एक्सेप्शन है क्या कि जब हमारे लिस्टेड क्लाइंट की कोई रिलेटेड एंटिटीज हो, डिवीजन या रिलेटेड एंटिटीज हो, तो उन डिवीजन या रिलेटेड एंटिटीज के accounting and book keeping services provide कर सकते हैं उन रिलेटेड एंटिटीज को। शर्त क्या है कि वो डिवीजन या रिलेटेड एंटिटीज इमटीरियल होने चाहिए, यानी या तो वो डिवीजन या रिलेटेड एंटिटीज हमारे ऑडिट क्लाइंट के लिहाज से इमटीरियल हो, या अगर वो हमारे ऑडिट क्लाइंट के लिहाज से मटीरियल हैं तो हम जो उन रिलेटेड एंटिटी या डिवीजन को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं वो बहुत थोड़ी सी इमटीरियल हो। ये दोनों पैराग्राफ में थोड़ा सा फर्क है। एक में कह रहा है कि वो डिवीजन या रिलेटेड एंटिटी ही इमटीरियल हो, और दूसरा अगर नहीं, अगर वो मटीरियल है तो फिर हम जो उसको सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं वो इमटीरियल हो, यानी वो सारे के सारे अकाउंट्स को कवर ना कर रहे हो, किसी एक आधे छोटे से एरिया को कवर कर रहे हो। तो ये है हमारा accounting and book keeping services six zero one का स्टैंडर्ड, जो इन शॉर्ट हमें क्या बताता है, अगर हम क्विकली समराइज करना चाहें, वो कहता है लिस्टेड एंटिटीज को आप कोई accounting book keeping services provide नहीं कर सकते, अनलिस्टेड एंटिटीज को आप रूटीन नेचर की, मैकेनिकल नेचर की book keeping accounting services provide कर सकते हैं विद सम सेफगार्ड, और लिस्टेड कंपनीज की अगर रिलेटेड एंटिटीज हैं उनको भी आप accounting book keeping services provide कर सकते हैं, शर्त यह है कि उनका इंपैक्ट इमटीरियल हो। ये हमारा accounting and book keeping services का सेक्शन था। अब नेक्स्ट सेक्शन हमारा, नेक्स्ट सर्विस आती है सेक्शन 602 में, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस। एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज क्या है? ये है क्लाइंट का रूटीन का जो डे टू डे नेचर का काम होता है, जो accounting and book keeping services से रिलेट नहीं करता, उसका एडमिनिस्ट्रेटिव उसमें उसकी हेल्प कर देना, इसकी वजह से कोई थ्रेट क्रिएट नहीं होता। एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की वजह से कोई थ्रेट क्रिएट नहीं होता। एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज की एग्जांपल क्या है? जैसे क्लाइंट हमें कहे सर मैं अपने एम्प्लॉइज के लिए ना लीव यानी छुट्टी मांगने का जो फॉर्म है वो बनाना चाहता हूं, आप जरा मुझे फॉर्म बना दें। मैं अपने एम्प्लॉइज के लिए जो उनका इंक्रीमेंट, एनुअली इंक्रीमेंट होता है उसका लेटर ड्राफ्ट करना चाहता हूं, आप जरा वर्ड के ऊपर लेटर ड्राफ्ट कर दीजिए। ये छोटी मोटी सर्विसेज है, इनका एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे कोई इंपैक्ट नहीं है। ये क्लाइंट के रूटीन के डे टू डे बिजनेस में उसको हेल्प करने के लिए प्रोवाइड कर सकते हैं, ये एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज है। यहाँ क्लाइंट के सर अब मुझे बोलने की आदत है, आप ऐसा कीजिए कि मुझे बता दिया कीजिए कि मैंने कब कब कौन सी रेगुलेटरी रिपोर्टिंग सबमिट करवानी है, यानी मैंने क्वार्टरली फाइनेंशियल स्टेटमेंट सबमिट करवानी है तो मुझे हर महीने की 2 तारीख को याद करवा दिया करें, या मैंने अगर डेप्रिसिएशन की एंट्री रिकॉर्ड करनी है, मैंने अपनी टैक्स रिटर्न फाइल करनी है, मैं डेट्स को भूल जाया करता हूं, मुझे डेट्स को याद करवा दिया करें। तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव नेचर की सर्विस है, इसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट से कोई ताल्लुक नहीं है, अकाउंटिंग बुक कीपिंग से कोई ताल्लुक नहीं है। स्टैंडर्ड हमें इजाजत देता है कि ये छोटी मोटी सर्विसेज हैं, आप इनको प्रोवाइड कर सकते हैं, कोई थ्रेट राइज नहीं होगा।
Code of ethics क्या कहता है? अब इसमें कहता है एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज ऑडिट क्लाइंट को प्रोवाइड करने से कोई थ्रेट अराइज नहीं होगा। ये एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज कौन सी होती है जिसमें हम क्लाइंट को उसके रूटीन या मैकेनिकल टास्क में हेल्प करते हैं, जैसे उसके उसके लिए डिफरेंट फॉर्म्स वगैरह प्रिपेयर करना और मॉनिटरिंग करना उसकी स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट्स की डेट्स की और उसको रिकॉल करवाना उन डेट्स के ऊपर। ये हमारी इस तरह की सर्विसेज जो हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज हैं। जी नेक्स्ट हमारा सेक्शन है 603 जो कि रिलेट करता है वैल्यूएशन सर्विसेज से। वैल्यूएशन सर्विसेज से क्या मुराद है? वैल्यूएशन सर्विसेज से मुराद है कि जब हमारी फर्म जो ऑडिट करती है क्लाइंट का, वो क्लाइंट की बैलेंस शीट में अपीयर होने वाले कुछ एसेट्स या लायबिलिटीज की वैल्यूएशन करके क्लाइंट को दे। ये एसेट्स या लायबिलिटीज फाइनेंशियल एसेट्स या लायबिलिटीज होंगे। फॉर एग्जांपल हो सकता है क्लाइंट ने किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट की हो, उन शेयर की वैल्यूएशन करनी हो, वो वैल्यूएशन सर्विसेज में आएगा। या फॉर एग्जांपल हमारे क्लाइंट ने इंश्योरेंस करवाई थी अपनी इन्वेंट्री की और गोदाम में आग लग गई और अब क्लाइंट चाह रहा है कि हम वैल्यूएशन करके दें उसको कि उसका कितना नुकसान हुआ है, ताकि वो बाद में ये इंश्योरेंस कंपनी वालों से क्लेम कर सके उस लॉस को। तो जब हम ये कैलकुलेशन करेंगे, ये भी वैल्यूएशन सर्विस में आएगा। वैल्यूएशन सर्विसेज से सेल्फ रिव्यू थ्रेट और एडवोकेसी थ्रेट अराइज होते हैं। कोड ऑफ एथिक्स ये कहता है कि आपने जब भी क्लाइंट आपको कोई भी, आपका चाहे लिस्टेड हो या अनलिस्टेड हो, जब आपको वैल्यूएशन सर्विसेज परफॉर्म करने को कहे तो आपने उसको वैल्यूएट करना है, थ्रेट को वैल्यूएट करना है। और थ्रेट को वैल्यूएट करने के बहुत से फैक्टर्स कोड ऑफ एथिक्स ने बताए हैं, लेकिन दो फैक्टर्स सबसे अहम है। आया कि वो जिस चीज की वैल्यूएशन हम कर रहे हैं उसका मटीरियल इफेक्ट है या इमटीरियल। दूसरा, क्या उसकी वैल्यूएशन में सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व है कि नहीं, यानी जजमेंट्स एस्टिमेशन इन्वॉल्व है कि नहीं। अगर उसका इफेक्ट मटेरियल है और या उसमें सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व है तो जितना ज्यादा अमाउंट होगी, जितनी ज्यादा सब्जेक्टिविटी होगी, थ्रेट उतना ही ज्यादा होगा। फॉर एग्जांपल, अगर लिस्टेड कंपनी के शेयर्स हैं तो उनमें सब्जेक्टिविटी इतनी नहीं होती क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होती है, हम उसको स्टॉक एक्सचेंज की प्राइस से को सामने रखते हैं, वैल्यू निकल आती है। लेकिन अगर अनलिस्टेड कंपनी के शेयर्स हैं उनकी वैल्यूएशन में हमें सब्जेक्टिविटी अप्लाई करना पड़ती है, जजमेंट्स एस्टिमेट्स होते हैं, फ्यूचर में उनके हम फॉरकास्ट देखते हैं, प्रॉफिट क्या होगा, उसको डिस्काउंट करते हैं, डिस्काउंट रेट एस्टिमेट करना होता है, वगैरह वगैरह। तो अनलिस्टेड कंपनी के शेयर की वैल्यूएशन में सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व होगी। इसी तरह अमाउंट अगर ज्यादा है तो वो मटेरियल है, अमाउंट कम है तो इमटीरियल है।
स्टैंडर्ड कहता है वैल्यूएशन सर्विसेज को मैं वो दो हिस्सों में क्लासिफाई करता है इसको, एक पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी यानी लिस्टेड कंपनी और एक अनलिस्टेड कंपनी। लिस्टेड कंपनी के केस में कहता है कि अगर तो ये मटेरियल है वैल्यूएशन सर्विस, यानी जिस एसेट की आप वैल्यूएशन कर रहे हैं वो, वो मटेरियल है उसकी अमाउंट, आप material valuation services listed client को प्रोवाइड नहीं कर सकते। हाँ, अगर इमटेरियल है फिर कर सकते हैं। और अगर अनलिस्टेड कंपनी का केस है तो वो मटेरियल हो तो वैल्यूएशन प्रोवाइड कर सकते हैं, सब्जेक्टिविटी है, सिग्निफिकेंट सब्जेक्टिविटी तो भी कर सकते हैं, लेकिन अगर दोनों चीजें हैं तो फिर हम अनलिस्टेड कंपनी को भी वैल्यूएशन सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर सकते। यानी लिस्टेड कंपनी के केस में अगर सिर्फ मटेरियल भी होगी ना सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते। अनलिस्टेड कंपनी में अगर वो मटेरियल है और साथ ही साथ सिग्निफिकेंट सब्जेक्टिविटी भी इन्वॉल्व है, दोनों चीजें मिल गई, फिर अनलिस्टेड को भी सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते। दोनों में से एक है दूसरी नहीं है, मटेरियल है सिग्निफिकेंट सब्जेक्टिविटी नहीं है, या सिग्निफिकेंट सब्जेक्टिविटी है मटेरियल नहीं है, फिर अनलिस्टेड कंपनी को सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। आ, लेकिन अगर आ, सर्विस प्रोवाइड करते हैं जब अलाउड सर्कमस्टांसेस हैं, जैसे फर्ज कीजिए लिस्टेड कंपनी के केस में इमटीरियल वैल्यूएशन सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, या अनलिस्टेड कंपनी के केस में मटेरियल तो है लेकिन उसमें सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व नहीं है, तो आप ये सर्विसेज अपने क्लाइंट्स को प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन इस सूरत में भी जब सर्विसेज प्रोवाइड करने की इजाजत है, आपको कुछ सेफगार्ड अप्लाई करने पड़ेंगे। कौन से? वही हमारे स्टैंडर्ड सेफगार्ड। एक सेपरेट टीम होगी, इंश्योरेंस और नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज दोनों के लिए इंश्योरेंस सर्विसेज अलग टीम परफॉर्म करेगी, नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज अलग, और दूसरा अप्रोप्रिएट रिव्यूअर को अपॉइंट किया जाएगा ताकि वो चेक कर ले कि टीम ने काम ठीक किया कि नहीं किया। ये ओवरऑल वैल्यूएशन सर्विसेज का मैंने आपको कंसेप्ट समझा दिया, डिस्कस किया। अब जरा कोड ऑफ एथिक्स में देखते हैं कि वो इन कंसेप्ट्स को किस किस जगह पे डिस्कस करता है। सबसे पहले वो वैल्यूएशन सर्विसेज में हमें बता रहा है कि वैल्यूएशन सर्विसेज से सेल्फ रिव्यू और एडवोकेसी थ्रेट राइज होता है, ठीक है, ये तो हमें पता है। इसके बाद कह रहा है कि ऑल ऑडिट क्लाइंट्स पे फैक्टर्स आपने जो कंसीडर करने हैं थ्रेट्स को वैल्यूएट करने में, देखिए फैक्टर्स की उसने लिस्ट बनाई हुई है, एक लंबी चौड़ी लिस्ट है, छह सात आइटम्स है। पर्पस है, वैल्यूएशन रिपोर्ट का क्या होगा, वैल्यूएशन रिपोर्ट को पब्लिक करना है या प्राइवेटली सबमिट करवाई जाएगी, क्लाइंट की कितनी इन्वॉल्वमेंट होगी, सब्जेक्टिविटी क्या है, मटेरियलिटी का इफेक्ट क्या है, एक्सटेंट क्या है डिस्क्लोजर्स की जो कि वैल्यूएशन पे डिपेंड कर रहे हैं, और डिपेंडेंस ऑन फ्यूचर इवेंट्स कितनी है। ये सारे अगर एग्जाम में आपसे वो थ्योरेटिकली क्वेश्चन पूछे तो वैल्यूएशन सर्विसेज के सेक्शन में आके सारे छाप देंगे। लेकिन याद रखिए केस स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से अहम चीजें दो ही हैं, क्या कि इस वैल्यूएशन सर्विसेज में सब्जेक्टिविटी कितनी इन्वॉल्व है, सब्जेक्टिविटी, और दूसरा इसका इफेक्ट क्या है, मटेरियल के इमटेरियल। इन दो चीजों के ऊपर ही हमारा आगे डिसीजन होगा जो हमने करना है। एग्जाम में लिखने को सारे फैक्टर्स लिख देंगे, लेकिन याद रखने के लिए केस स्टडीज में यूज करने के लिए ये दो पॉइंट भी काफी हैं, इसलिए कि आगे चल के वो हमें बताएगा। बल्कि पहले आगे चलते हैं कि अगर आपका क्लाइंट पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी यानी लिस्टेड कंपनी है तो आपने वैल्यूएशन सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करनी अगर मटेरियल है। अगर नॉट पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी है यानी अनलिस्टेड कंपनी है तो फिर आपने वैल्यूएशन सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करनी अगर दोनों चीजें हैं, यानी मटेरियल भी हो और सब्जेक्टिविटी हो, एंड यहां पे गौर से देखिए एंड लिखा है, दोनों चीजें होंगी तो फिर आप सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते, दोनों में से कोई एक है तो फिर कर सकते हैं। और अगर कर सकते हैं आप, मतलब जो भी अलाउड कंडीशंस हैं उनके मुताबिक अगर कर सकते, जब आप सर्विस प्रोवाइड करेंगे, जैसे लिस्टेड के केस में इमटीरियल है, अनलिस्टेड के केस में या तो इमटीरियल है या उसमें सब्जेक्टिविटी नहीं है, तो जब परफॉर्म करेंगे तो स्टिल उस सूरत में भी आपको ये सेफगार्ड अप्लाई करने पड़ेंगे। क्या सेपरेट टीम मेंबर्स होंगे, अप्रोप्रिएट रिव्यूअर को एंगेज करेंगे। हाँ, एक आगे पैराग्राफ में एक चीज बता रहा है, कह रहा है, अ, कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आप जिस चीज की वैल्यूएशन कर रहे हैं ना, उसके ऊपर उसकी वैल्यूएशन में जो भी रूल्स होंगे, जो आपने पैरामीटर यूज करने हैं, वो हो सकता है लॉ ने डिफाइन किए हों या जनरली वाइडली एक्सेप्टेड हो। अगर आपने जिन पैरामीटर्स के ऊपर वैल्यूएशन सर्विस प्रोवाइड करनी है, जिन अजम्पशंस के ऊपर, वो लॉ ने बता दी हैं या जनरली जो लोग उसको इस्तेमाल करते हैं उन्हीं के मुताबिक वैल्यूएशन कर रहे हैं, फिर उसमें सिग्निफिकेंट सब्जेक्टिविटी नहीं रहती। क्यों? क्योंकि आप अपनी मर्जी से उन अजम्पशंस को, उन पैरामीटर को चेंज नहीं कर सकते, वो आउटसाइड वर्ल्ड ने आपको बता दिए। तो अगर अपनी जजमेंट अगर अप्लाई कर, अगर क्लाइंट को फेवर देना भी चाहें तो नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि वो अजम्पशंस वगैरह जो हैं वो लॉ ने हमें बता दी या वो जनरली जो एक्सेप्ट की जाती हैं किसी कंट्री में हम वो यूज कर रहे हैं। तो ये हमारा था सेक्शन 603 वैल्यूएशन सर्विसेज से रिलेटेड। जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारा सेक्शन है, अ, 604 जो रिलेट करता है टैक्स सर्विसेज से। ये सेक्शन एक लेंथी सेक्शन है बाकी सेक्शंस के निस्बत, और इसमें पांच तरह की टैक्स सर्विसेज को डिस्कस किया गया है। हम वन बाय वन इन पांचों को डिस्कस करेंगे। इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ में वो कुछ सेफगार्ड्स बताता है जो कि हर तरह की सर्विसेज के लिए है। यहाँ पे तो पहले वो हमें उन पांच, अ, टैक्स सर्विसेज, अ, को एक, अ, लिस्ट डाउन कर रहा है और फिर उसके बाद फैक्टर्स बता रहा है जो कि रेलिवेंट होंगे, अ, जब हम थ्रेट वैल्यूएट करेंगे, और ये कॉमन है, यानी ये वो फैक्टर्स हैं जो सारी पांचों की पांचों सर्विसेज के लिए कॉमन है। लेकिन एग्जाम में याद रखें, इनमें से जब भी किसी भी एक सर्विस का, अ, क्वेश्चन आएगा तो हमने उस सर्विस के अंदर जो फैक्टर्स डिस्कस किए गए उनको लिखना है। अ, अगर मार्क्स ज्यादा हो तो फिर आप ये जनरल वाले फैक्टर्स भी लिख सकते हैं, लेकिन हमने प्रेफरेंस वो जो स्पेसिफिक, अ, हेडिंग के अंदर, स्पेसिफिक सर्विस के अंदर फैक्टर्स डिस्कस हुए हैं थ्रेट्स को वैल्यूएट करने के लिए, उनको प्रेफरेंस देंगे। सबसे पहली जो सर्विस है tax return preparation. Tax return preparation का मतलब क्या है? आपको पता है आ, हर साल के एंड पे इंडिविजुअल्स ने और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी टैक्स रिटर्न फाइल करनी होती है एफबीआर को। आ, इस टैक्स रिटर्न, ये जो टैक्स रिटर्न एफबीआर को फाइल करनी होती है, इस टैक्स रिटर्न का अकाउंट से ताल्लुक नहीं होता, क्योंकि इसमें प्रॉफिट या लॉस को कैलकुलेट करने के लिए अलग रूल्स होते हैं जो कि इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के मुताबिक कैलकुलेशन की जाती है। तो ये टैक्स रिटर्न प्रिपरेशन, इसलिए इसका अकाउंट से कोई ताल्लुक नहीं, अकाउंट्स को वो अफेक्ट नहीं करती। आ, तो कोड ऑफ एथिक्स ये कहता है कि टैक्स रिटर्न प्रिपेयर प्रिपेयर करने से किसी किस्म का कोई थ्रेट क्रिएट नहीं होता, चाहे लिस्टेड कंपनी हो चाहे अनलिस्टेड हो, टैक्स रिटर्न प्रिपेयर करने से किसी किस्म का थ्रेट राइज नहीं होगा। ये तो चले जिंदगी आसान होगी हमारी। दूसरी सर्विस जो टैक्स से रिलेटेड है वो है tax calculation for the purpose of preparing accounting entry. ये कौन सी सर्विस है टैक्स कैलकुलेशन की? ये है, एक तो हम टैक्स कैलकुलेट करते हैं ना एफबीआर को जमा करवाने के लिए, एक हम टैक्स कैलकुलेट करते हैं अपने प्रॉफिट इनकम स्टेटमेंट में टैक्स एक्सपेंस को रिकॉर्ड करने के लिए। आपको याद है, एक करंट टैक्स कैलकुलेट करते हैं और डेफर टैक्स कैलकुलेट करते हैं, लेकिन ये वो वाला टैक्स है जो हम अकाउंट्स में एंट्री पास करने के लिए कैलकुलेट करते हैं, एफबीआर को जमा करवाने के लिए नहीं। या ये वाली जो कैलकुलेशन है ये एफबीआर को नहीं जाती, ये अकाउंट्स प्रिपेयर करने में यूज होती है। ये टैक्स कैलकुलेशन, इसमें करंट टैक्स भी शामिल होता है और डेफर टैक्स भी शामिल होता है। आपने I S twelve पढ़ा होगा, I S twelve सारा इसको डील कर रहा होता है। I S twelve में जो आप कैलकुलेशन करते हैं वो बेसिकली एफबीआर को सबमिट करवाने के लिए नहीं करते टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट, बल्कि अकाउंट्स में एंट्री पास करने के लिए करते हैं। तो ये बेसिकली उस सर्विस की तरफ इशारा कर रहा है कि क्लाइंट ये कहता है कि सर हमें डेफर टैक्स की करंट टैक्स की कैलकुलेशन नहीं करना आती, आप कैलकुलेशन कर दें, तो हम बिल्कुल वो कैलकुलेशन कर सकते हैं। यहाँ पे उस टैक्स सर्विस को डिस्कस किया गया है, लेकिन हमने वैल्यूएट करना है उसको, इससे सेल्फ रिव्यू थ्रेट राइज होगा, क्योंकि बाद में जो हमने current tax and defer tax calculate किया होगा एज ऑडिटर, उसी अमाउंट को हम वेरीफाई भी कर रहे होंगे। इसका जो वैल्यूएशन है वो डिपेंड करती है अमाउंट के ऊपर कि क्या इसकी अमाउंट मटेरियल है कि नहीं। कोड ऑफ एथिक्स कहता है कि अगर आप इसकी अमाउंट मटेरियल है तो आप लिस्टेड क्लाइंट को ये सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते। हाँ, जो आपके अनलिस्टेड क्लाइंट है उनको सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि आप सेफ गार्ड अप्लाई करते हैं। सेफ गार्ड वही स्टैंडर्ड वाले कि सेपरेट टीम होगी जो टैक्स कैलकुलेशन करेगी और ऑडिट करने वाली टीम सेपरेट होगी, और अप्रोप्रिएट रिव्यूअर होगा जो कि बाद में मतलब ऑडिट टीम के अलावा अप्रोप्रिएट रिव्यूअर को इंगेज किया जाएगा जो खासतौर पे इस टैक्स कैलकुलेशन को चेक करेगा जिसमें सेल्फ रिव्यू थ्रेट है। तो अब देखते हैं कोड ऑफ एथिक्स में उस कंसेप्ट को कैसे बताता है। सबसे पहले हेडिंग दे रहा है tax calculation for the purpose of preparing accounting entries, फिर उसकी एग्जांपल बता रहा है कि इससे मतलब क्या है। इससे मतलब है करंट एंड डेफर्ड टैक्स की कैलकुलेशन करना। जो रेलिवेंट फैक्टर होगा आपके लिए वो है कि इस ट्रांजैक्शन का एंट्री का इफेक्ट मटेरियल है कि इमटेरियल।
अगर तो अनलिस्टेड कंपनी है तो आप इन एनी केस चाहे इफेक्ट मटेरियल हो चाहे इमटेरियल वो सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं ये दो सेफगार्ड अप्लाई करके, डिफरेंट टीम वाला और अप्रोप्रिएट रिव्यूअर वाला। लेकिन अगर पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी है यानी लिस्टेड क्लाइंट है तो आप ये सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते अगर इसका इफेक्ट मटेरियल होगा। अगर इमटेरियल इफेक्ट है तो फिर प्रोवाइड कर सकते हैं। हाँ, इमटेरियल इफेक्ट की सूरत में आपने वही सेफगार्ड अप्लाई करने हैं जो ऊपर आपने पढ़े थे अनलिस्टेड वाले केस में, यानी सेपरेट टीम मेंबर होंगे और अप्रोप्रिएट रिव्यूअर को अपॉइंट किया जाएगा। तो इन शॉर्ट जो ये टैक्स सर्विस अभी तक हमने डिस्कस की वो दो तरह की है। एक टैक्स रिटर्न जिसमें कोई थ्रेट क्रिएट नहीं होता, वो टैक्स रिटर्न किसी भी क्लाइंट की प्रिपेयर कर सकते हैं। दूसरा, अकाउंटिंग एंट्री पास करने के लिए करंट टैक्स और डेफर्ड टैक्स की कैलकुलेशन करना, इसमें थ्रेट अराइज होता है, सेल्फ रिव्यू थ्रेट अराइज होता है, डिपेंड करता है इसकी वैल्यूएशन के इफेक्ट मटेरियल है कि नहीं। अनलिस्टेड क्लाइंट को हम किसी भी तरह की इमटेरियल हो या मटेरियल हो सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, प्रोवाइडेड सेफगार्ड अप्लाई करें। लिस्टेड क्लाइंट है तो मटेरियल अगर एंट्री बनती है, अमाउंट बनती है, तो फिर वो सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते। इमटेरियल के केस में प्रोवाइड कर सकते हैं विद सेफगार्ड्स, जो कि हमने ऊपर पढ़ लिया अनलिस्टेड कंपनी वाले होंगे। जी नेक्स्ट हमारी टैक्स सर्विस है third one, tax planning and other tax advisory services. अच्छा, ये वाली सर्विस और इसके बाद आएगी एक टैक्स वैल्यूएशन सर्विसेज। इन दोनों में कॉमन चीज है कि ये सर्विसेज आप तभी प्रोवाइड कर सकते हैं सेफगार्ड के तौर पे कोड ऑफ एथिक्स कहता है जब आपने एक लाइसेंस लिया हो, क्लियरेंस ली हो टैक्स अथॉरिटी से, क्योंकि ये सर्विसेज ऐसी है जिनके लिए आपका टैक्स फील्ड में एक्सपर्ट होना जरूरी है, आपका एक्सपर्टीज होनी चाहिए और आपकी रजिस्ट्रेशन या क्लियरेंस होनी चाहिए एफबीआर से या रेलिवेंट टैक्स अथॉरिटी जो भी है। तो टैक्स सर्विस है tax planning and other tax advisory services. ये क्या, ये वो सर्विसेज है जो रूटीन में, डेली रूटीन में ऑडिट क्लाइंट पूछ सकता है अपने टैक्स एक्सपर्ट से किसी भी ट्रांजैक्शन को एग्जीक्यूट करने से पहले उसकी टैक्स इंप्लीकेशंस के बारे में पूछता है। जैसे फर्ज कीजिए क्लाइंट हमसे पूछ सकता है कि यार मैंने एक पेमेंट करनी है एक पार्टी को, बताइए इसको टैक्स, इसको टैक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बताइए मेरी बचत कैसे है, क्या मैं कैश में पेमेंट कर दूं या चेक में पेमेंट करूं, चेक के जरिए से पेमेंट करनी है तो बताइए क्या बड़ी अमाउंट का एक ही चेक बनाऊं या छोटी अमाउंट के तीन चेक्स बना दूं, ये बताइए क्या सारे के सारी पेमेंट एक ही बैंक अकाउंट में से ट्रांसफर कराऊं या कि डिफरेंट बैंक अकाउंट्स का चेक दूं, वगैरह वगैरह। इस तरह की जो एडवाइस है वो क्लाइंट जब ट्रांजैक्शन को एग्जीक्यूट करने से पहले लेता है ताकि उसका टैक्स एक्सपेंस मिनिमाइज हो सके। इसे कहते हैं टैक्स अवॉइडेंस स्ट्रेटजीज, जो कि जिसकी वजह से टैक्स के मैटर जो है क्लाइंट के मोस्ट एफिशिएंट हो जाते हैं। मोस्ट एफिशिएंट का मतलब उसकी टैक्स लाइबिलिटी कम से कम बनती है। यह है tax planning and other tax advisory services. इसमें जो थ्रेट अराइज होता है वो है self review and advocacy threat.
इसमें हम लोग यानी जो फर्म वाले हैं ये क्लाइंट को एडवाइस देते हैं कि वो किस तरीके से अपने मैटर्स को डील करे तो उसके टैक्स मैटर्स जो है वो मोस्ट एफिशिएंट होंगे, टैक्स लायबिलिटी कम से कम होगी। तो हमें बता रहा है कि ये सर्विसेज परफॉर्म करने से सेल्फ रिव्यू और एडवोकेसी थ्रेट अराइज होगा। इन सर्विसेज का मतलब क्या एग्जांपल दे रहा है कि अपने क्लाइंट को एडवाइस करना कि वो कैसे अपने अफेयर्स को चलाए कि टैक्स एफिशिएंट मैनर में उसकी एक्टिविटीज हो, यानी टैक्स लायबिलिटी कम हो। फैक्टर्स जो वैल्यूएट करने हैं ये सर्विस प्रोवाइड करते हुए जिनकी वजह से हमारे थ्रेट्स जो है वो इंक्रीज हो सकता है, हो सकता है, वो ये कि जिस मैटर के ऊपर हम एडवाइस प्रोवाइड कर रहे हैं उसमें सब्जेक्टिविटी कितनी है, क्या उसमें जो हम क्लाइंट को अपना ओपिनियन एडवाइस दे रहे हैं वो हमारी प्राइवेट रूलिंग यानी प्राइवेट जजमेंट है कि वो ऐसा मैटर है जिसके ऊपर ऑलरेडी एफबीआर रूलिंग दे चुका है और वो क्लियरली एक्सेप्टेड होती है, यानी एफबीआर उसको चैलेंज नहीं करता पास्ट में, जिसे लॉ में आप वर्ड यूज क्या कहते हैं ना कि प्रेसिडेंट है, अगर वेल एस्टेब्लिश्ड प्रेसिडेंट है जो भी हम क्लाइंट को टैक्स एडवाइस दे रहे हैं तो इसका थ्रेट कम है, लेकिन अगर वो फर्स्ट रूलिंग है, प्राइवेट रूलिंग, हमारा अपना पर्सनल ओपिनियन है, उस रूलिंग में थ्रेट ज्यादा होगा। फिर देखते हैं उसका इफेक्ट क्या है, मटेरियल है तो डेफिनेटली उसका थ्रेट ज्यादा होगा। अच्छा, आगे बहुत इंटरेस्टिंग फैक्टर्स बता रहा है थ्रेट को वैल्यूएट करने में, इसको मैं थोड़ा डिटेल में डिस्कस करना चाहूंगा। कह रहे हैं whether the effectiveness of the tax advice depends on accounting treatment or presentation in financial statements and there is doubt as to appropriateness of the accounting treatment or presentation under the relevant financial reporting framework. इसको समझते हैं एक एग्जाम्पल के जरिए से, क्योंकि आगे चल के एक पैराग्राफ में कह रहा है कि अगर ये वाला फैक्टर मौजूद हो ना तो आपने अपने क्लाइंट को ये सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते, ये इतना संगीन फैक्टर है, तो इसको समझना भी जरूरी है। ये है क्या चीज? फर्ज कीजिए हमारा, हम अपने क्लाइंट के टैक्स कंसल्टेंट है, क्लाइंट हमारे पास आके कहता है, कहता है सर कोरोना में तो हम लुट गए, बर्बाद हो गए, हमें लॉस हो गया है और हमारे एम्प्लॉइज जो हैं अब हम ये सोच रहे हैं कि अपने एम्प्लॉइज को जॉब से निकाल दें ताकि हमारा जो लॉस है वो कम हो सके। अब उसने हमसे पूछा, हमने उसे फौरन कहा ना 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 भाई ऐसी गलती ना करना, एम्प्लॉइज को ना निकालना। उसने कहा जी वो क्यों? हमने कहा एफबीआर ने फॉर एग्जांपल, पाकिस्तान में तो मुझे नहीं इल्म वैसे, लेकिन यूके में इस तरह की पॉलिसीज अनाउंस की हुई है उन्होंने कि एफबीआर फॉर एग्जांपल ये कहता है कि अगर कोरोना की वजह से आपकी फैक्ट्री बंद हुई है, बिजनेस बंद हुआ है और आपको नुकसान हुआ है, लेकिन आपने उसके बावजूद अपने एम्प्लॉइज को जॉब से नहीं निकाला, तो हम आपको आपका टैक्स रिफंड करेंगे। ठीक है, हम आपको इमीडिएटली रिफंड करेंगे। और गवर्नमेंट की तरफ से भी कुछ ऐसे सपोर्ट प्रोग्राम है जिसकी वजह से आपको हेल्प मिल सकती है, गवर्नमेंट आपको डोनेशन के तौर पे, ग्रांट के तौर पे भी कोई पैसे दे सकती है। तो आप अपने एम्प्लॉइज को ना निकालिएगा, वरना ये आपको एफबीआर से रिफंड या गवर्नमेंट की तरफ से ग्रांट नहीं मिलेगी आपको।
क्लाइंट ने कहा अच्छा ये तो आपने मुझे पता ही नहीं था, अच्छा कि आपने मुझे बता दिया, तो मैं अब, अ, इन, इन एम्प्लॉइज को जॉब से नहीं निकालूंगा। अच्छा, अब क्लाइंट को लॉस भी आ रहा है लेकिन उसने ग्रांट या रिफंड हासिल करने के लिए एम्प्लॉइज को, अ, नहीं निकाला। ये एग्जाम्पल है कि हमने क्लाइंट को एक टैक्स एडवाइस दी, वो टैक्स एडवाइस उसकी इफेक्टिवनेस यानी वो एक्चुअली उस पर अमल होगा कि नहीं डिपेंड करती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे। फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे कैसे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लॉस होगा और नंबर ऑफ एम्प्लॉइज सेम होंगे जो पिछले साल थे, फिर ये ग्रांट या रिफंड मिलेगा वरना नहीं मिलेगा। तो इस एडवाइस की इफेक्टिवनेस डिपेंड करती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे। लेकिन ऑडिट टीम को अगर डाउट है, अगर हमें डाउट है कि असल में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जो, अ, प्रेजेंटेशन है या जो रिजल्ट आएगा वो वैसा नहीं होगा, यानी हमारे ख्याल में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में लॉस नहीं बल्कि प्रॉफिट होगा जब साल कंप्लीट होगा, तो याद रखिए ये वो सिचुएशन है। क्यों इसमें ये थ्रेट क्यों राइज होता है? क्योंकि एज टैक्स एक्सपर्ट तो हमने उसको, अ, क्लाइंट को एडवाइस दे दी कि भाई लॉस हो रहा है ना आपको, तो अभी क्लाइंट को अपने पास रखिए, निकालिए ना, एंड पे जब ईयर एंड होगा तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे ग्रांट के लिए। लेकिन ग्रांट के लिए क्वालिफाई करने के लिए शर्त यह है कि लॉस शो हुआ हो और नंबर ऑफ एम्प्लॉइज भी सेम हो। अब अगर ह-, ये हमने टैक्स को, अ, क्लाइंट को एडवाइस दी और हमारी फर्म का दूसरा डिपार्टमेंट अगर ऑडिट करने के लिए जाएगा तो याद रखिए उसकी एक, अ, एक तरह से उस वो बायस होगा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लॉस ही शो होना चाहिए, क्योंकि अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट में प्रॉफिट शो हो रहा हुआ तो इसका मतलब यह है कि हमारे, इसका दूसरा मतलब यह होगा हमारे टैक्स एक्सपर्ट ने सही एडवाइस नहीं दी क्लाइंट को। और अगर हमें डाउट है कि, अ, असल में जो टैक्स की एडवाइस की इफेक्टिवनेस डिपेंड करती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लॉस पे और हमें डाउट है कि लॉस नहीं होगा प्रॉफिट होगा, तो याद रखिए ये एक फिर बड़ा थ्रेट हो जाता है कि आप इसकी वजह से फाइनेंशियल स्टेटमेंट का सही ऑडिट नहीं कर सकेंगे। इसीलिए क्लियरली आगे चल के अगले पैराग्राफ में वो इसी सिचुएशन को डिस्कस करके मना करता है कि आपने इस तरह की एडवाइस क्लाइंट को नहीं देनी जो बाद में आपके अपने गले का फंदा बन जाए। आपकी अपनी ऑडिट टीम जब आए तो वो फिर खुद जानबूझ के कोशिश करेगा यार किसी ना किसी तरीके से लॉस शो हो, वरना अगर प्रॉफिट शो हुआ क्लाइंट तो हमारी ही फर्म के दूसरे डिपार्टमेंट को पकड़ लेगा। तो ये उस सिचुएशन से डील कर रहा है। तो अगर ये इन फैक्टर्स को हमने सामने रखना है, अगर सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व है, मटेरियल है, प्राइवेट रूलिंग है, अ, इफेक्टिवनेस डिपेंड करती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट के रिजल्ट्स पे जो डाउटफुल है, तो फिर हमें ये, अ, सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करनी, वरना बाकी सिचुएशन में कर सकते हैं। सेफगार्ड क्या होंगे, सेम डिफरेंट प्रोफेशनल यूज करने हैं इंश्योरेंस और नॉन इंश्योरेंस सर्विस के लिए।
और अप्रोप्रिएट रिव्यूअर अपॉइंट होना चाहिए। और एक जो मैंने आपको पहले बता दिया कि टैक्स अथॉरिटी से हमें क्लियरेंस लेनी चाहिए ये सर्विस प्रोवाइड करने के लिए, क्योंकि ये, अ, प्योर एक्सपर्टीज, अ, रिक्वायर्ड होती है इस तरह की सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए। अब ये हेडिंग जो है effectiveness of tax advice is dependent on the particular accounting treatment और प्रेजेंटेशन, ये वही है जो मैंने आपको एग्जांपल शेयर की टैक्स रिफंड वाली या गवर्नमेंट की तरफ से ग्रांट वाली। उसमें क्लियरली देखिए वो कह रहा है कि ऑडिट फर्म या जो नेटवर्क फर्म है वो, अ, इस तरह की सर्विसेज ऑडिट क्लाइंट को प्रोवाइड हरगिज नहीं करेंगी। ये थी हमारी थर्ड सर्विस। अब इसके बाद चलते हैं टैक्स में फोर्थ सर्विस की तरफ। जी नेक्स्ट यानी फोर्थ टैक्स सर्विस है टैक्स सर्विसेज इन्वॉल्विंग वैल्यूएशन। अच्छा, यहाँ पे एक चीज पहले क्लियर कर लें, वैल्यूएशन सर्विस आप इससे पहले भी पढ़ चुके हैं, आपके जहन में पहली बात ये आएगी कि सर वैल्यूएशन सर्विस तो हमने पढ़ ली सेक्शन 603 में, तो वहां पे भी वैल्यूएशन सर्विस पढ़ी, 604 में भी है टैक्स सर्विसेज इन्वॉल्विंग वैल्यूएशन, दोनों में फर्क क्या है? याद रखिए वो 603 वाली वैल्यूएशन सर्विस थी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, अ, में इनकॉर्पोरेट हो रही थी, यानी उसमें हम उन एसेट्स एंड लायबिलिटीज की वैल्यूएशन कर रहे थे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ऐड होंगी। यहाँ पे वो, अ, उन अकाउंट्स, उन अमाउंट्स की वैल्यूएशन कर रहे हैं जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ऐड नहीं होंगी, वो सिर्फ और सिर्फ टैक्स पर्पस के लिए कर रहे हैं। यहाँ पे सिर्फ टैक्स, अगर आप कोई ऐसी वैल्यूएशन कर रहे हैं जो जिसका रिजल्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इनकॉर्पोरेट होगा वो 603 में जाएगी। अगर आप ऐसी वैल्यूएशन कर रहे हैं जो सिर्फ टैक्स से रिलेटेड है, उसका ताल्लुक सिर्फ एफबीआर से है, तो वो हमारे यहाँ पे रिकॉर्ड होगी 604 में, अ, टैक्स सर्विसेज इन्वॉल्विंग वैल्यूएशन में इनकॉर्पोरेट होगी। जैसे फर्ज कीजिए अगर एफबीआर हमें यह कहता है कि क्लाइंट की जितनी भी उसके फिक्स एसेट्स है, प्लांट हैं, उनकी जितनी भी कैपेसिटी है उसके प्लांट की वैल्यूएशन को कैलकुलेट करके उसकी कैपेसिटी पे टैक्स दिया जाएगा, ठीक है, यानी जो जितना भी उनकी प्रोडक्ट, प्रोडक्शन की कैपेसिटी है वो कैलकुलेट करके उसके हिसाब से प्लांट की वैल्यूएशन करके उसके ऊपर टैक्स दिया जाएगा। अब याद रखिए यहाँ पे जो प्लांट की वैल्यूएशन हो रही है, उसकी कैपेसिटी कैलकुलेट हो रही है, वो इसलिए नहीं हो रही कि उसकी रीवैल्यूड अमाउंट को फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में इनकॉर्पोरेट करना है, नहीं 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 नहीं, नहीं, वो किस लिए हो रही है, क्योंकि उस अमाउंट को हमने एफबीआर को देके उसके ऊपर टैक्स पे करना है। तो ये याद रखें टैक्स सर्विसेज में आएगा, ये 603 में नहीं आएगा। अगर कोई भी ऐसी अमाउंट जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट इंक्लूड होनी है वो फिर 603 में हम उसको कवर करते हैं। तो यहाँ पे बेसिक डिफरेंस है 603 में और 604 की टैक्स सर्विस इन्वॉल्विंग वैल्यूएशन में। तो यहाँ पे पैराग्राफ में यही कह रहा है कि ये वो वैल्यूएशन है जो सिर्फ टैक्स पर्पस के लिए है, इसका इफेक्ट नहीं होगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर, ये जहन में रखिएगा। तो कहता है नॉर्मली, अ, अगर इन वैल्यूएशन, इस तरह की वैल्यूएशन आप करते हैं जो कि इमटीरियल हो और ये एक एक्सटर्नल रेगुलेटरी अथॉरिटी यानी एफबीआर ने इसको रिव्यू करना है, तो इसकी वजह से कोई किसी किस्म का थ्रेट क्रिएट नहीं होगा अगर ये इमटीरियल है और इसको एफबीआर रिव्यू करेगा इंडिपेंडेंटली। हाँ, अगर ये मटीरियल है या इसको एफबीआर रिव्यू नहीं करेगा तो फिर इसमें थ्रेट राइज हो सकता है सेल्फ रिव्यू एंड एडवोकेसी थ्रेट का। वो इसलिए कि आपको अगर पता है कि आ, हम जो भी वैल्यूएशन करेंगे एफबीआर इसको रिव्यू नहीं करेगा, तो हम हो सकता है क्लाइंट की फेवर में कोई डंडी मारते हैं और हम कंपिटेंटली इस सर्विस को परफॉर्म ना कर सके, तो इस सिचुएशन में थ्रेट अराइज होगा। और हम देखेंगे थ्रेट की वैल्यूएशन करेंगे, वैल्यूएशन डिपेंड करेगी सब्जेक्टिविटी पे। आ, हमने वैल्यूएशन के जो रूल्स, जो मॉडल अडॉप्ट किए हैं, कोई नए मॉडल हैं या कि ऑलरेडी इन एग्जिस्टेंस थे, एस्टेब्लिश थे, उनका प्रेसिडेंट मौजूद था पास्ट में। अगर तो जो मार्केट में वाइडली एक्सेप्टेड मॉडल है वैल्यूएशन के, या जो लॉ ने, टैक्स लॉज ने हमें बता दिया उन्हीं के मुताबिक वैल्यूएशन करते हैं, फिर तो कोई थ्रेट नहीं है, वरना थ्रेट होगा। तो थ्रेट होने की सूरत में उसकी सिग्निफिकेंस को वैल्यूएट करने के बाद हमने सेफगार्ड क्या अप्लाई करने हैं। सेफगार्ड वही तीन जो प्रीवियस सर्विस वाले थे, यानी डिफरेंट टीम मेंबर्स को यूज करना है, टैक्स सर्विस अलहदा लोग प्रोवाइड करेंगे, ऑडिट रिव्यू अलहदा लोग करेंगे, रिव्यूअर होगा और क्लियरेंस ऑब्टेन करनी है टैक्स अथॉरिटी से। यहाँ पे ए फाइव में फिर वही बात कर रहा है कि अगर आप किसी ऐसी चीज की वैल्यूएशन करेंगे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर जिसका इंपैक्ट आएगा, तो आपने जो सेक्शन 603 है इसको अप्लाई करना है, फिर 604 को नहीं करना। 604 सिर्फ उन वैल्यूएशन पे आएगा जो प्योरली टैक्स पर्पस के लिए की जाती है। जी, लास्ट सर्विस है assist in the resolution of tax dispute. अच्छा, पहले इस सर्विस को समझ लीजिए, ये सर्विस है क्या। टैक्स डिस्प्यूट, इसका मतलब ये है कि क्लाइंट का कोई भी मैटर है, फॉर एग्जांपल क्लाइंट ने टैक्स रिटर्न जमा करवाई, उसमें तो हम पढ़ चुके हैं टैक्स रिटर्न फाइल करने में कोई इशू नहीं होता, कोई थ्रेट नहीं होता। लेकिन फर्ज कि क्लाइंट ने टैक्स रिटर्न फाइल की एफबीआर को और एफबीआर ने उसमें कुछ डिसएग्रीमेंट क्रिएट कर दिया। एफबीआर ने कहा नहीं जी, आपने कहा पांच मिलियन टैक्स लाइबिलिटी, हमारे ख्याल से टैक्स लाइबिलिटी आठ मिलियन बनती है, आठ मिलियन पे करें। जब ये डिसएग्रीमेंट हो गया और या तो एफबीआर ने या हमारे क्लाइंट ने इस असेसमेंट को चैलेंज कर दिया आ, किसी कोर्ट में या ट्रिब्यूनल में, अपील में, तो ये सिचुएशन अब अराइज हो जाएगी टैक्स डिस्प्यूट की। अब ये टैक्स रिटर्न वाली सिचुएशन राइज नहीं हुई। टैक्स डिस्प्यूट का मतलब है टैक्स एफबीआर वाले कुछ और कह रहे हैं, हमारा क्लाइंट कुछ और कह रहा है और मैटर किसी ना किसी थर्ड अथॉरिटी कोर्ट वगैरह में पेंडिंग है। अब क्लाइंट हमसे इसके ऊपर असिस्टेंस लेना चाह रहा है, तो ये सिचुएशन अराइज होगी assistance in resolution of tax dispute. अब इसमें एक चीज ध्यान में रखिएगा, नोट कीजिए, यहाँ पे कोड ऑफ एथिक्स ने वर्ड यूज किया है असिस्टेंस का। अब मैं आपको कंपेयर करवाता हूं इस लफ्ज को एक दूसरे लफ्ज के साथ जो है resolution of tax matters involving as an advocate. Assistance provide करना और एक्टिंग एज एन एडवोकेट, इन दोनों में फर्क है। असिस्टेंस प्रोवाइड करने का मतलब क्या है?
क्लाइंट कहने लगा कि सर वो हमने टैक्स रिटर्न फाइल की थी तो एफबीआर ने अब उसके ऊपर जो है वो तीन मिलियन की एडिशनल पेनल्टी डाल दी है। अब हमारे अपने वकील हैं, हमारे अपने कोई एक्सपर्ट हैं, वो इस मैटर को प्रेजेंट करेंगे हमारा अपना वकील कोर्ट में जाके, लेकिन हम चाहते हैं आप उन लॉयर्स को असिस्ट कीजिए, यानी ये समझ लीजिए घर के अंदर अंदर रह के हम उनको असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। ये है assistance in resolution of tax dispute. अगर हम क्लाइंट का केस खुद ले जाके उस ट्रिब्यूनल में प्रेजेंट करें, कोर्ट में प्रेजेंट करें, तो ये फिर हो जाएगा एक्टिंग एज एन एडवोकेट। ये डिफरेंट सिचुएशन है। यहां पे याद रखें हम क्या पढ़ रहे हैं, assistance in the resolution of tax dispute. Advocate के बारे में उसने क्लियरली रूलिंग दे दी कि कोई भी फर्म एडवोकेट की सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करेगी टैक्स सर्विसेज के हवाले से, उसका एडवोकेट बन के केस को नहीं लड़ेगी अगर वो अमाउंट मटेरियल है। हाँ, अगर इमटीरियल है, इमटीरियल अमाउंट में फिर उसका केस जाके लड़ा जा सकता है कोर्ट में या ट्रिब्यूनल में, लेकिन अगर मटेरियल अमाउंट है तो कोई भी ऑडिट फर्म अपने क्लाइंट का एज एडवोकेट वो सर्विस प्रोवाइड नहीं करेगी, एज एडवोकेट एक्ट नहीं करेगी, एडवोकेट के तौर पे एक्ट नहीं करना, यानी आ, आ, हम अपने क्लाइंट को कोर्ट में जाके रिप्रेजेंट नहीं करना। हाँ, क्लाइंट के अपने वकील रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसको, तो हमने जाके क्लाइंट के जो लॉयर्स होंगे उनको असिस्ट करना है, यानी उनको हम अपने एक्सपीरियंस की बेस पे बता सकते हैं यार इस केस को ऐसे प्रेजेंट करो, यहाँ पे ये वाली लीगल एग्जांपल दो, इसकी कैलकुलेशन इस तरीके से हमने की है, इसकी सपोर्ट में ये चीजें हैं, आप ये जाके प्रेजेंट करो, इस तरह की सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हैं। ये है assistance in resolution resolution of tax dispute. अब देखिए वो क्या कह रहा है कि इस तरह की सर्विसेज से थ्रेट कौन सा राइज होगा, सेल्फ रिव्यू एडवोकेसी थ्रेट। फिर हमें कुछ फैक्टर्स बता रहा है कि अगर आपने क्लाइंट को असिस्ट कर रहे हैं फिर भी असिस्टेंस प्रोवाइड करने में भी याद रखें थ्रेट राइज होंगे। एक्टिंग एज एडवोकेट को तो उसने क्लियरली रूल आउट कर दिया ना, मटेरियल है तो क्लियरली फारिग कर दिया उसने, कर ही नहीं सकते। एज असिस्टेंस भी आप तब सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं जब आप ये थ्रेट को वैल्यूएट कर लें और उसके बाद सेफगार्ड अप्लाई करें। थ्रेट को वैल्यूएट कैसे करना है ये फैक्टर उसने बताए हैं, जिनमें क्या क्या है, मटेरियल है तो थ्रेट ज्यादा है, मैनेजमेंट का कितना रोल है रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट में, एडवाइस जो थी वो सब्जेक्ट टू टैक्स, जो जिस चीज के ऊपर टैक्स डिस्प्यूट है वो एडवाइस, यानी वो रिटर्न कहीं हमने तो फाइल नहीं की थी, अगर वो रिटर्न हमने ही फाइल की थी वही अंडर डिस्प्यूट आ गई है तो फिर थ्रेट ज्यादा होगा। जो मैटर है इसके ऊपर ऑलरेडी कोई प्रेसिडेंट वगैरह अवेलेबल है कि नहीं, प्रोसीडिंग्स पब्लिक में होगी या कि प्राइवेट में होगी, पब्लिक में हो तो थ्रेट सिग्निफिकेंट हो जाता है क्योंकि जनरल पब्लिक में फिर हमारी फर्म का नाम जाता है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिनको सामने रख के हम थ्रेट को वैल्यूएट करेंगे। फिर इसके बाद एक्शंस क्या है, सेम डिफरेंट प्रोफेशनल को एंगेज करना है सर्विस प्रोवाइड करने के लिए और ऑडिट करने के लिए, और रिव्यूअर जो है अप्रोप्रिएट रिव्यूअर उसको अपॉइंट करना है। तो इसके साथ ही हमारे जो टैक्स सर्विस वाला एक एरिया था, एक थोड़ा सा लेंथी था कंपैरेटिवली, ये कंप्लीट हो गया। इसमें हमने पांचों की पांचों सर्विसेज को डिस्कस कर लिया, उनके जो थ्रेट्स हैं, उनके फैक्टर्स और सेफगार्ड्स को भी डिस्कस कर लिया। इसके बाद आगे चलते हैं हम नेक्स्ट सेक्शन, जो कि हमारा है सेक्शन 605 इंटरनल ऑडिट सर्विसेज वाला।